तो देखो ये सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव क्या होते हैं। सो देखो ये जब पता है कि ये सॉफ्ट ही है, ये जो सॉफ्ट ही है, तो ये जहां आती है उसके पहले वाले को सॉफ्ट कर देती है कॉन्सोनेंट को। सो ये न के बाद जैसे ई आई जिमनी हो गया ना, जिमनी, तो ये न जो है ये सॉफ्ट हो गया। तो इस इन, इन टाइप के एडजेक्टिव को हम लोग बोलते हैं सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव, ठीक है, सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव। तो सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव कैसे डिक्लाइन करते हैं वो यहाँ पे है। हमने हार्ड स्टेम वाला देखा था, है ना, बलशोई देखा था और जिमनी देखा था, जिमनी नहीं देखा, जिलियोनी देखा था, ठीक है। लेकिन ये सॉफ्ट स्टेम, सॉफ्ट स्टेम में बस आ की जगह या हो जाता है, ई हार्डी की जगह ये आ जाता है, ठीक है, सॉफ्ट ही। तो जिमनी क्या कैसे डिक्लाइन होगा, जिमनी, जिमन्याया। सो जिमन्याया नहीं है, या तो स्ट्रेस्ड है तो जिमनिया, जिमनिया पढ़ेंगे, देन जिमनिए, देन क्या है ये भी जिमनिए, ठीक है, इस टाइप से पढ़ेंगे इसको। तो सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव में क्या है कि न के बाद सॉफ्ट ही रहता है। सो बेसिकली बहुत सारे एडजेक्टिव सॉफ्ट होते हैं। मैक्सिमम कौन से, तो जो टाइम और प्लेस बताते हैं, जो एडजेक्टिव टाइम्स और प्लेस बताते हैं वो सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव मैक्सिमम उस उसी में मिलेंगे आपको सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव। तो देखो जैसे कौन कौन से हैं, चलो देखते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट सबको समझ में आ गया कि नहीं एडजेक्टिव का, और एडजेक्टिव डिक्लाइन करते हैं ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं, कैसे डिक्लाइन करते हैं वो भी बताया, ये समझ में आया कि नहीं, एक बार आप बताओ कि एडजेक्टिव जो डिक्लाइन करते हैं, मैंने बताया जैसे नाउन चेंज होगा, नाउन जेनेटिव केस में तो एडजेक्टिव भी जेनेटिव केस में। अब कैसे एडजेक्टिव की एंडिंग क्या होगी वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो सारे नाउन के एंडिंग्स तो आप लोगों ने देखी अभी, nominative case, accusative case, prepositional case, dative case, genitive case, ठीक है, सारी आपने देखी है, ऑल सिक्स केसेस की नाउन्स की एंडिंग देखी है। अब हम लोग एडजेक्टिव की एंडिंग्स देखेंगे, अभी हम, अभी हमने नहीं देखी है, केवल नॉमिनेटिव केस की एंडिंग देखी है। सो एज पर जो नाउन डिक्लाइन करेगा एडजेक्टिव, वो एंडिंग्स हम देखेंगे एक एक करके, ठीक है। तो उससे पहले सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव समझ लो। सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव कौन से हैं, जिसमें न के बाद सॉफ्ट ही रहता है। तो कौन कौन से देखो, उतरेन्नी, उतरेन्नी मतलब मॉर्निंग, वेचरनी, वेचरनी इवनिंग, देन क्या है विसेन्नी, लेतनी, असेन्नी, जीमनी, ठीक है, रानी, सबका मतलब दिया हुआ है, पोजनी, पोजनी लेट, ठीक ना। इसी तरह से ये देखो जो प्लेस बता रहे हैं, तो ये आपके टाइम वाले हैं सारे, ठीक है ना, सिगोदन्याशनी, जाफ्तराशनी, ठीक है, ये टाइम वाले हैं सब, देखो मॉर्निंग इवनिंग सब टाइम बता रहे हैं, ठीक है। और ये क्या है, ये प्लेस बता रहे हैं, वेरखनी, निजनी, पेरेदनी, जादनी, सीनी, ठीक है, ये कलर है, ये कलर बता रहा है, डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग्स वाले भी हैं, दमाशनी, श्रेदनी, ससेदनी, पसलेदनी, ठीक है ना, स्क्रेननी, सिंसियर। सो ये क्या है, ये सारे सॉफ्ट सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव है। सॉफ्ट स्टेम एडजेक्टिव में बस आ की जगह या आ जाता है, आ की जगह या आ जाता है, और यहाँ ओ की जगह ये आ जाता है बस, ठीक है ना, ओ की जगह ये आ जाता है बस, बाकी वही रहते हैं, ठीक है। तो ये सब देखो, ये हार्ड स्टेम वाले थे ना, क्रासनी, नोवी, गलुबोई, ये सब हार्ड स्टेम है, ये हमने देख लिया है, इसका डिक्लेरेशन नॉमिनेटिव केस में हमने देख लिया है, बाकी केस में अब देखेंगे। सो अब देखो, so like nouns adjectives changes change not only according to gender and number but also according to case में बता चुका हूं आपको। They are declined, the adjective invariably takes the same case as the noun which it qualifies, आपको बता दिया ये, ठीक है। जो नाउन, जिससे नाउन चेंज होगा उसी केस में एडजेक्टिव भी रहेगा, ठीक है। सो ये आपको पता है कि जब जहां सॉफ्ट रहता है वहां आ की जगह या रहता है, ओ की जगह ये रहता है, ऊ की जगह यू रहता है, और हार्डी की जगह सॉफ्ट ही रहता है, ये पहले भी पता है। And the same case can be can have vowels of only one pair, आ या ओ ए, ये ठीक है, सॉफ्ट स्टेम में पता है आपको कि जैसे देखो यहाँ पे आ की जगह या आया हो गया, जिमनिया हो गया, तो जिमनिया इसको पढ़ेंगे, और ओ, ओ ए की जगह जिमने हो गया, ठीक है, तो ये पता है आपको। देन क्या आप देखो, आज हम लोग केवल देखेंगे फेमिनिन, ऑल केसेस का फेमिनिन डिक्लेरेशन। फेमिनिन, फेमिनिन जो एडजेक्ट, फेमिनिन एडजेक्टिव जो फेमिनिन नाउन्स के लिए यूज हो रहे हैं वो सारे केस में कैसे डिक्लाइन करेंगे, ओनली फेमिनिन का आज हम देखेंगे, ठीक है। मैस्कुलिन एंड न्यूटर का हम बाद में देखेंगे। तो फेमिनिन में दो ही एंडिंग है, देखो नाउन अगर नॉमिनेटिव केस का तो आपको पता है, नाउन अगर एक्यूजेटिव केस पे फोकस करो, देखो एक्यूजेटिव केस पे ध्यान दो इधर, तो स्कोला था स्कोलू हो जाता था, है ना, स्कोलू हो जाता था, है ना, पगोदा पगोदू हो जाता था, हो जाता था ना एक्यूजेटिव केस में। सो देखो नोवी क्या हो गया, नोवुयू, नोवी क्या हो गया, नोवुयू। हार्डी और इकरात की जगह क्या हो गया, ऊ आ गया, नोवुयू। और जिमनी क्या हो गया, जिम न्यू you, gym new, ये सॉफ्ट वाला है, सॉफ्ट वाले में ऊ की जगह यू लगता है, ठीक है। अभी आपने देखा ये पेयर याद रख लो, आ की जगह या लगता है, ओ की जगह ये लगता है, ओ की जगह यू लगता है, हार्डी की जगह सॉफ्ट ही लगता है। सो नोवुयू स्कोलू, नोवुयू स्कोलू, जिमनू, जिमन्यू पगोदू, ठीक है। सो ये accusative case. So feminine noun के साथ एडजेक्टिव जो लगा एक्यूजेटिव केस में वो आपने देखा ऊ और यू यू चेंजिंग। बाकी सब केस में नाउन कैसे भी डिक्लाइन करे एडजेक्टिव ओ ही लगेगा, ठीक है, ओ ही और यही। सो अब देखो जेनिटिव केस में स्कोला हो गया स्कोली, तो नोवाई स्कोली, पगोदी जिमनियाई पगोदी, जिमनियाई पगोदी। देन डेटिव केस में स्कोला स्कोले हो गया, नोवाई स्कोले, पगोदे, जिमनियाई पगोदे। इंस्ट्रूमेंटल केस में भी स्कोला ही हो गया, स्कोला स्कोला ही हो गया।
ठीक है ना, नोवई स्कोलई, जिमनेई पगोदई, ठीक है। प्रीपोजिशनल केस में स्कोला स्कोले हो गया, सो नोवई स्कोले, अ नोवई स्कोले, अ लगा दिया। अब प्रीपोजिशनल केस अ के लगा, अ के लिए लगाओगे ना, अ जिमनेई पगोदे, ठीक है, प्रीपोजिशनल केस अ में रहेगा। सो ये आप एंडिंग्स आपको याद हो, बस आप ये देखो कि एक्यूजेटिव केस में उ यू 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 लगता है, बाकी सब में ओई, ठीक है, ओई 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 और यही ओई और सॉफ्ट वाले में यही और hard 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 stem adjective में ओई। तो ये समझ में आ गया। अब प्रोनाउंसिएशन आप देख लो, अगर अनस्ट्रेस्ड है तो नोवई नोवोई नहीं पढ़ेंगे ना, नोवई पढ़ेंगे। उसी तरह से आप प्रोनाउंसिएशन देख लो, ठीक है। तो अब ऑर्डिनल नंबर आपको पता है, ऑर्डिनल नंबर एडजेक्टिव होते हैं, ठीक है ना। सो ये सब कैसे डिक्लाइन करेंगे, इसी की तरह पेरवाया, फ्तोराया, है ना, ordinal, all ordinal numbers adjectives होते हैं तो इसी की तरह डिक्लाइन करेंगे। जो भी, जो भी आपके आया आया करके हैं, जैसे स्तोलोवाया, सो ये डिक्लाइन करेंगे, बुलोचनाया, ये सब क्या है, एज ए नाउन भी यूज होते हैं, ठीक है, एज ए नाउन भी यूज होते हैं। सो ये डिक्लाइन कैसे करेंगे, इसी एडजेक्टिव वाले रूल से। अब ककाया, जैसे ककाया, तकाया, काशदाया, है ना, ककोई से ककाया बना, तो ये सब एज ए एडजेक्टिव जैसे डिक्लाइन करता है वैसे ये सब इनको एडजेक्टिव की तरह ही ट्रीट करो, क्योंकि हम नॉमिनेटिव केस में भी हमने देखा था, हमने एडजेक्टिव की तरह ही इनको हम ककोई कैसे डिक्लाइन करता था, ककाया, ककोए, ककिए, है ना। तो यहाँ भी ककाया कैसे डिक्लाइन करेगा केसेस में, इसी तरह से, इसी टाइप से। तो ऑल तकाया, काशदाया, काशदी कैसे डिक्लाइन करता था, काशदी, काशदाया, काशदाय, काशदिए। सो काशदाया भी कैसे डिक्लाइन करेगा, इसी तरह से, ठीक है। तो अब देखो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन हमने देखा था ना, एतत्, एता, एत, है ना, एत और एति, देखा था ना डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। तो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में भी एता किसके लिए यूज होता था, फेमिनिन के लिए ना। जैसे एता क्निगा, एता, एता क्निगा लिजित नस्तले, है ना, एता क्निगा लिजित नस्तले, this book is lying on the table, ठीक है। सो वो जो एता डिमॉन्स्ट्रेटिव वाला था, अब वो भी केसेस में कैसे डिक्लाइन होगा वो देखो। तो एता उसी तरह से ता होता था ना, तोत से ता हो गया, तोत ता, तोते, है ना। ऐसे अदना हो गया था, अजीन के लिए अदना देखा था हमने, अदना देखा था ना, अजीन अदना। तो ये सब कैसे डिक्लाइन करेंगे, वही चीज इसी टाइप से, जैसे ये डिक्लाइन कर रहा था ये भी। सो नॉमिनेटिव केस में एता ता अदना, एक्यूजिटिव केस में एतु तू और अदनु, एतु तू और अदनु, बाकी में एतई तोई और अदनोई। यहां तक नो डाउट। तो आपने देखा ये भी डिक्लाइन होगा, अब ये भी चेंज होगा एज पर आपके नाउन, नाउन जिस केस में रहेगा उसी केस में आपको ये डालना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, अगर मान लो बोलना है आपको in this year, so in this year, तो इनके लिए वह लगाओगे प्रीपोजिशनल। अब बाकी चीज प्रीपोजिशनल केस में डालोगे तो गोदा है, गोदा है, है ना, sorry in this year accusative case लगाओगे, एक्यूजेटिव केस लगाओगे, सो, जो चीज में आपको नाउन, जिस चीज में आपको नाउन चेंज करोगे उसी चीज में आपको एता भी चेंज करना पड़ेगा, या उसके पहले कोई आप लगा रहे हो एडजेक्टिव वो भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। सो आप देखो जैसे जैसे आप केस में नाउन चेंज होगा वैसे वैसे एडजेक्टिव चेंज होता रहेगा। उसी तरह से मया त्वया नाशा वाशा से अभी आपने देखा था, ये भी क्या है, पर्सनल प्रोनाउन, तो पर्सनल प्रोनाउन भी चेंज हो जाएगा। मयु त्वयु नाशु वाशु स्यु, ये, ये पर्सनल प्रोनाउन नहीं है, मतलब फॉर ऑल के लिए यूज होता है ना, एवरीथिंग ऑल के लिए, तो ये भी चेंज होगा, मय्यई त्वयई नाशई, बाकी एक्विजिटिव केस में ये, बाकी सब में ये ये ये। सो इसमें कोई डाउट? इसमें भी डाउट मत रखो। देन क्या है, कव से वव से, पता ही है ना, टू ऑल एट ऑल, ठीक है। सो ये आपको पता है। सो ये आपने आप दिमाग में बैठा लो कि नाउन से पहले कुछ भी लग रहा है तो वो चेंज होगा। अभी तक आपने नहीं चेंज, अभी तक आप जो ऐसा मतलब सेंटेंस बनाया ही नहीं गया कि जहां वो चेंज हो रहा। अब नाउन से पहले कुछ भी लग रहा है तो वो नाउन जिस केस में रहेगा उस केस में चाहे एडजेक्टिव हो, चाहे एतत् हो, चाहे काशदी हो, चाहे जो हो, चाहे मया त्वया वाशा नाशा, जो भी नाउन से पहले लग रहा है सो वो अब एक्विजिटिव केस में जैसे क्नीगा क्नीगू हो गया तो क्या हो जाएगा, मयु क्नीगू, मयु क्नीगू। कैसे करोगे, या ल्यूब्ल्यू मयु क्नीगू, I love my book, है ना, या ल्यूब्ल्यू मयु क्नीगू। अब ल्यूबित के बाद आप एक्विजिटिव केस लगाते हो तो या ल्यूब्ल्यू मयु क्नीगू, ठीक है। सो इस टाइप से आप देखो। अब क्या बोल रहा है ये कि रशियन फेमिनिन सरनेम्स, सरनेम कैसे होता है, कैसे होता है, पावलोवा, है ना, पावलोवा होता है, शारापोवा जैसे है आपका, है ना। तो जो सरनेम्स हैं रशियन सरनेम्स, वो भी क्या होते हैं, एडजेक्टिव टाइप ही होते हैं, ठीक है। सो वो कैसे डिक्लाइन करेंगे, वो भी एता की तरह डिक्लाइन करेंगे। तो पावलोवा क्या हो जाएगा, पावलोवू एक्विजिटिव केस में, पावलोवई, है ना। नास्त्या जैसे है, नास्त्या नाम है, तो नास्त्या क्या हो जाएगा, नास्त्यू, ठीक है। जहां सॉफ्ट सॉफ्ट यूज हो रहा है वहां यू लगाओ, जहां हार्ड, हाँ, हार्ड लग रहा है वहां ऊ लगाओ, ठीक है। सो रशियन फेमिनिन सरनेम्स भी इसी तरह से डिक्लाइन करेंगे। सो ये आप समझो कि ये मया त्वया नाशा वाशा ऐता दा अदना, ठीक है, ये सब तका, ककाया तकाया काशदाया, ये सब क्या है, फेमिनिन पार्ट है ना सबके, सबका मैस्कुलिन भी ऐसे ही, ककोई तकोई काशदी, इसका भी मैस्कुलिन है, एतत तोत अजीन, इन सबके मैस्कुलिन भी। लेकिन हम क्या देख रहे हैं, केवल फेमिनिन वाला आज देख रहे हैं, तो इन सबके फेमिनिन पार्ट है, तो फेमिनिन कैसे डिक्लाइन होगा, इस टाइप से डिक्लाइन होगा जो अभी हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। सो ये एडजेक्टिव्स का फेमिनिन पोर्शन खत्म होता है यहाँ पे। अब यहाँ पे एडजेक्टिव का फेमिनिन पोर्शन बिल्कुल अब कंप्लीट हो गया, यहाँ पे फेमिनिन में और कुछ नहीं आपको आएगा, ठीक है।
अब बाकी मैस्कुलिन और न्यूटर हम लोग बाद में देखेंगे। सारे प्रीपोजिशन देखें तो और कुछ प्रीपोजिशन और देखते हैं। और हर प्रीपोजिशन के बाद हमने देखा है कि कुछ कौन सा प्रीपोजिशन के बाद कौन सा केस लगता है। जैसे व न के बाद हमने देखा प्रीपोजिशनल केस भी लगता है और और accusative case, verb of motion के साथ व न के साथ एक्यूजेटिव केस लगता है, और बाकी स्टैटिक पोजीशन में व न के साथ प्रीपोजिशनल केस लगता है। प के साथ आपने देखा डेटिव केस लगता है, है ना। ऊ के साथ आपका आपने देखा जेनिटिव केस लगता है। वैसे ही बहुत सारे प्रीपोजिशन आपने देखे हैं। अब कुछ प्रीपोजिशन और हैं, जैसे नाद, नाद मतलब ओवर एबव, ठीक है। Then पेरेद, पेरेद मतलब before, in front of, before in front of, पता ही होगा इंग्लिश में। Then मेजदू, मेजदू मतलब बिटवीन, दो चीजों के बीच में, बिटवीन एमंग दोनों के लिए यहाँ पे मेजदू है। इंग्लिश में बिटवीन और एमंग में फर्क है, यहाँ पे कोई फर्क नहीं। मेजदू मतलब बीच में, ठीक है, इन बिटवीन और एमंग दोनों के सेंस में। सो इन सब के बाद क्या लगता है, इंस्ट्रूमेंटल केस। इन सब के बाद कुछ भी नाउन आएगा इंस्ट्रूमेंटल केस। जैसे समल्योत, समल्योत लितेत नाद गोरदम, समल्योत लितेल, लितेल नाद गोरदम, समल्योत लितेल नाद गोरदम। नाद के बाद क्या लगा, गोरद क्या हो गया, गोरदम हो गया, ठीक है। So aeroplane is flying over the city, aeroplane is flying over the city. Then क्या है, पेरेद नामी स्तयाल विसोकी मुश्चिना, पेरेद नामी स्तयाल विसोकी मुश्चिना। So in front of us, in front of us tall, tall man is stand, tall man was standing, ठीक है। पेरेद नामी स्तयाल विसोकी मुश्चिना, ठीक है। देखो पद के बाद भी, पद के बाद भी लगेगा आपका इंस्ट्रूमेंटल केस। तो phrases with the prepositions पद एंड जा। अब जा का आपने देखा था, जा, जा अगर वर्ब ऑफ मोशन के साथ लगता है तो क्या लगता है इसके बाद, एक्यूजेटिव केस, जास्तो, जास्तो, तो जा, जा चेम भी होता है और जास्तो भी होता है। जा चेम यानी जा के बाद आपको इंस्ट्रूमेंटल केस अगर स्टैटिक पोजीशन में और वर्ब ऑफ मोशन में है तो एक्यूजेटिव केस, ठीक है। और पद के साथ तो अंडर, अंडर के लिए आपको इंस्ट्रूमेंटल केस लगाना ही है, ठीक है। तो जा के साथ इंस्ट्रूमेंटल केस भी लगेगा और एक्यूजेटिव केस, जास्तो जाचेम दोनों, ठीक है। तो अब याद रखो कि कोई भी प्रीपोजिशन याद करो तो उसके साथ केम चेम ये याद रखो। केम, केम कैसे किसी, आ, किसी में केम लग रहा है, किसी में चेम लग रहा है, किसी में कवो लग रहा है, किसी में चिवो लगेगा, तो इस टाइप से याद करो। जा के, जाचेम जाकेम, जाचेम जास्तो, जास्तो जाचेम, ठीक है, बिहाइंड के सेंस में, ठीक है। गजे क्या, गजे मतलब स्टैटिक पोजीशन है तो आप इसके बाद इंस्ट्रूमेंटल केस, और अगर वर्ब ऑफ मोशन यानी कुदा है तो इसके बाद आपको एक्यूजेटिव केस। जैसे देखो रबोचिए रबोतली, रबोचिए रबोतली पद जिमले, पद मतलब अंडर, तो workers were working under the ground, under the ground. Then क्या है, रबोचिए स्पुस्तिलिस पद जिमलियु, ठीक है, Рабочие спустились под землю। अब यहाँ पे, वहां पे क्या था, पोजीशन बताते, स्टैटिक पोजीशन बताते, कहाँ काम कर रहे हैं, स्टैटिक था। अब यहाँ पे वर्ब ऑफ मोशन आ गया, स्पुस्तिलिस, सो कुदा कहाँ मतलब गिर गया, तो workers fell under the ground, ठीक है, तो जमीन के नीचे गिर गया, कुदा का सेंस, कुदा के साथ आपने क्या लगा दिया, एक्यूजेटिव केस, और इंस्ट्रूमेंटल केस कब लगाया, स्टैटिक पोजीशन में। इसी तरह जामनोई स्तयाली, जामनोई स्तयाली मई द्रुजिया, ठीक है, जामनोई स्तयाली मई द्रुजिया, जा के साथ आपने लगाया इंस्ट्रूमेंटल केस, क्यों, क्योंकि स्टैटिक पोजीशन बता रहा है, कहाँ पे मेरा दोस्त खड़ा है, ठीक है, तो मेरा दोस्त मेरे पीछे बिहाइंड खड़ा है, behind me my friend was standing. Мы сидим, мы сидели за столом, फिर भी यहाँ गजे है, ठीक है, мы сидели за столом, we were standing behind the table. Then क्या है, मी सेली, अब सेस्त आ गया यहाँ पे, सेस्त वर्ब ऑफ मोशन होता है, ये सिजित था, सिजित स्टैटिक के लिए होता है, सेस्त क्या है, वर्ब ऑफ मोशन, तो मी सेली जा stol, we are sitting down, we were sitting down behind the, behind the table, we were sitting down behind the, तो यहाँ कुदा, तो वर्ब ऑफ मोशन के साथ जा, जास्तो याद रखो, वर्ब ऑफ मोशन के साथ जास्तो और नॉन वर्ब ऑफ मोशन के साथ जाचेम, ठीक है। अब ये दो और हैं, देखो, जा अबेदम एट डिनर, जा उजीनम एट सपर, ठीक है। सो अब एट के सेंस में यहाँ ना और वा मत ढूंढने लगना, ठीक है, तो जा अबेदम जा उजीनम। देन क्या है, मशीना पवेरनूला जा उगोल, मशीना पवेरनूला जा उगोल, जास्तो आ गया, ठीक है ना, जास्तो आ गया। The car turn round the corner, verb of motion है, the car turn round the corner. Then का क्या है, पोस्ता जा उगलम, पोस्ता जा उगलम, post office is round the corner, पोस्ता जा उगलम, यहाँ स्टैटिक है क्योंकि पोस्ट ऑफिस स्टैटिक है तो इंस्ट्रूमेंटल केस, पोस्ता जा उगलम। तो ये आप दिमाग में बैठा हो इसको कि जा अगर स्टैटिक स्टैटिक के साथ यूज करना है तो जा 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 चेम, और वर्ब ऑफ मोशन के साथ तो जास्तो। देन क्या है, बिजात, बिजात जाकेम, किसी के पीछे भागना, मतलब किसी के पीछे भागना मतलब वो रेस वाला भागना नहीं, मतलब किसी काम के लिए किसी के पीछे भागना, बिजात जाकेम, बिजात जाकेम, ठीक है। जीत जा ग्रानित्से, ग्रानित्सिया, ग्रानित्सा मतलब क्या होता है, बॉर्डर, ग्रानित्सा बॉर्डर, ठीक है। तो जीत, जीत जा ग्रानित्से मतलब live, live behind the border, live behind the border मतलब लिव अब्रॉड, अपने देश में नहीं, बॉर्डर के बाहर रह रहे हो तो यानी लिव अब्रॉड, ठीक है। देन क्या है, पयेखत जा ग्रानित्सु। अब देखो यहाँ पे कहीं पे इंस्ट्रूमेंटल केस लगा है, जीत स्टैटिक है, ये मोशन में है तो जा ग्रानित्सु हो गया, टू गो अब्रॉड पयेखत, ठीक है। इच्ची जा पकुपकामी, टू गो फॉर शॉपिंग, पकुपका मतलब शॉपिंग होता है, तो इच्ची जा पकुपकामी, गो फॉर शॉपिंग, ठीक है। जास्तो जा जाचेम, ठीक है, सो ये थोड़े थोड़े छोटी छोटी चीजें। देन क्या है, जेनित्स्या, जेनित्स्या नकोम अमुश्चिने, ठीक है, टू मैरी। देन क्या है, विखजित वीची जमूज, विखजित वीची मतलब बाहर आना, और जमूज मतलब मैरी करके, टू मैरी, इसका मतलब शादी करके, शादी करना समझ लो। बीच जमूजम टू बी मैरिड, सो शादी के लिए बहुत सारी चीजें हैं, देख लो। विखजित जमूज भी बोल सकते हो, बीच जमूजम बोल सकते हो, ठीक है, दोनों चीजें। जैसे नकोमोन जेनत, नकोमोन जेनत, to whom he is married, to whom is married, नकोम, देखो नकोम लगा ना, तो ये याद रखना, इंस्ट्रूमेंटल केस लगेगा। कगदा उनिख बिला स्वादबा, स्वादबा मीन्स मैरिज। अब इसका लिटरल ट्रांसलेशन क्या है, उनके पास कब शादी होगी, when they have marriage, when they have marriage. लेकिन क्या हो जाएगा, बिला है तो व्हेन डिड दे मैरिड, कब उन्होंने शादी की, व्हेन डिड दे मैरिड, ठीक है। सो ये देखो सिंपल सिंपल कंस्ट्रक्शन है, ध्यान से देखो, ठीक है। सो अब इसका आंसर भी आप इंस्ट्रूमेंटल केस में दोगे, क्या दोगे, ओन जेनत, जिसका भी नाम होगा, रॉबर्टम, जो भी आप नाम देना चाहो वो इंस्ट्रूमेंटल केस में, ओन जेनत न लगा के, ओन जेनत न रॉबर्टम, ठीक है। और रॉबर्ट सॉरी लड़की, लड़की का नाम होगा, सॉरी किसी लड़की का नाम इंस्ट्रूमेंटल केस में लोगे आप, ठीक है। देन क्या है, अब ये प्रीपोजिशन भी है, वक्रूग, वक्रूग मतलब राउंड, राउंड। मीमा, मीमा मतलब किसी चीज को पार करके जाना, किसी चीज को पार करके जाना, पास्ट करना। देन क्या है, पसरेदी, इन द मिडिल ऑफ। अब ये जो था इन बिटवीन और एमंग, ये क्या है, मेजदू बिटवीन और एमंग, किसी चीज के बीच में, और पसरेदनी मतलब इन द मिडिल ऑफ, जैसे कोई मीटिंग चल रही है उसके बीच में आना या इस टाइप से, देख, ठीक है। देन क्या श्रेदी मतलब एमंग, गवर्न द जेनेटिव, इनके बाद के बाद जेनेटिव, ऊपर वाले थे इंस्ट्रूमेंटल, इनके बाद जेनेटिव। जैसे वक्रूग दोमा, वक्रूग दोम क्या हो गया, दोमा, रसली जिरेविया, वक्रूग दोमा रसली जिरेविया, ठीक है। Around the tree, around the house trees are grown, trees are grown. पोएश्योल मीमा जिरेवेन। अब ट्रेन क्रॉस की ना, train passed away, train went passing trees, train went passing tree, ठीक है। देन क्या है, श्रेदी द्रुजियई, श्रेदी द्रुजियई मतलब एमंग फ्रेंड्स, तो बोल सकते हो श्रेदी द्रुजियई। देन क्या है, अब जो एडजेक्टिव्स होते हैं, कुछ एडजेक्टिव से वर्ब भी बनती है, सो आप उनको बन-, लगा लो कि बिकम और ग्रो। जैसे आप कलर, आपने बोला रेड कलर, अब रेड कलर का जो हमने, अ, वर्ब बनाया तो उसका मतलब टू बिकम रेड है ना। हमने ओल्ड का एडजेक्टिव है उससे बनाया हमने वर्ब, तो उसका मतलब हो गया टू बिकम ओल्ड। जैसे एग्जांपल बेली, बेली से बना बिलेत, बिलेत, बिलेत और पबिलेत मतलब टू बिकम व्हाइट। इसका मतलब व्हाइट एडजेक्टिव है और इसका मतलब सफेद हो जाना। उसी तरह से चियोरनी से क्या हो गया? चिरनियत, पचिरनियत, टू बिकम ब्लैक। ज्योलती जिलितेत, पजिलितेत, टू बिकम येलो। इसी तरह से देखो अब जैसे ये है च्योमनी, च्योमनी मतलब हमने देखा था डार्क होता है, तो चिमनेत, पचिमनेत मीन्स टू ग्रो डार्क या टू बिकम टू डार्क मतलब अंधेरा हो जाना, टू ग्रो। अब टू ग्रो के सेंस में इसको ट्रांसलेट करते हैं इंग्लिश में। स्वेतली जैसे है, स्वेतली मतलब आपने देखा था लाइट, तो स्वेतलेत टू ग्रो लाइट यानी उजाला हो जाना, हो जाना मतलब हम हिंदी में कैसे बोलते हैं हो जाना, वही चीज है। स्तारी तो उनका है स्तारेत, पस्तारेत मतलब टू गेट ओल्ड, बूढ़ा हो जाना। तो बहुत सारे हैं देख लो। तोलस्ती, तोलस्ती और तोलस्ती मतलब मोटा होना, तो टू ग्रो फैट यानी तलस्तेत, पतलस्तेत, टू ग्रो फैट। देन क्या खुदोई, खुदोई मतलब पतला, थिन, टू गेट थिन, ठीक है ना, खुदेत, पखुदेत। कंजुगेशन आपका उमेत वाला है, ठीक है, और प के साथ इसका परफेक्टिव बनता है, यही दिया हुआ है इसमें, प के साथ इन सब का परफेक्टिव है। सो यहाँ पे होता है हमारा ग्रामर पोर्शन खत्म। तो बेसिकली आपको देखो कि एडजेक्टिव की तरह ही बहुत सारे और भी जो आपके ये हैं पार्टिकल्स डिक्लाइन करते हैं, जैसे एता, ता, अदना, काकाया, तकाया, काशदा, ये सबको भी ध्यान देना है कि ये भी चेंज होगा, ठीक है।